अप्रॉक्सीमेटली दो साल एंड सेवन मंथ्स मैं 32 inch Samsung Wondertainment model को यूज़ कर रहा हूँ। एंड इस वीडियो पे आपको पता चलेगा इसका क्वालिटी कैसा है, कैसा चल रहा है, क्योंकि लगभग तीन साल होने वाला है इस tv का। क्या आपको परचेस करना चाहिए Samsung Wondertainment मॉडल्स? वैसे Wondertainment का बहुत सारा मॉडल्स है एंड इन फ्यूचर नया मॉडल्स आता रहेगा, बट आपको जान लेना चाहिए इसका क्वालिटी कैसा होता है, कितने दिन ये लास्टिंग करेगा। ओके, ये है वो tv जो आज से ढाई साल पहले मैंने परचेस किया था एंड इसका रिव्यू मैंने चैनल पर डाला था। बहुत सारे लोगों ने देखा, बहुत प्यार दिया एंड नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैं इस tv का लिंक भी डाल दिया था। बहुत सारा लोगों ने, मुझे उतना एक्सपेक्टेशन नहीं था कि वे उतने लोग मेरा लिंक से परचेस करेगा वो TV. And I track the sales of this TV and mind blowing result. बहुत सारे लोगों ने इसको परचेज किया रिव्यू देखने के बाद and they are happy now. Okay, ढाई साल हो चुका है, नो डेड पिक्सल इशू, यानी कि कभी कभी ना आपको डेड पिक्सल देखने को मिलता है, एक छोटा सा ब्लैक सा पिक्सल आपको देखने को मिल जाता है बहुत पुराने टीवीज के अंदर, या फिर कभी कभी डिफेक्ट रहने की वजह से नए टीवीज पे भी आता है। अगर बात किया जाए कि लाइट ब्लीडिंग जो होता है पुराने टीवीज पे, पुराने मॉनिटर्स पे, वो भी इस पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत ही अच्छी अमेजिंग कंडीशन पे है ये Samsung Wondertainment model. Okay, Samsung always use करता है टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम। ये बहुत हल्का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, इसलिए थोड़ा जल्दी काम कर सकता है compare to the Android operating system. Okay, but ढाई साल हो चुका है इसलिए थोड़ा सा स्लो हो चुका है ये tv, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा स्लो हो चुका है। मैं इस tv पे यूट्यूब वगैरह काफ़ी ज़्यादा देखता हूँ एंड मेरे फैमिली मेम्बर्स जो मूवीज सीरियल्स वगैरह होता है वो काफ़ी अच्छे टाइम से लॉन्ग टर्म तक देखता है, मतलब every day six to seven hours तो ये ऑन रहता ही है। उसके ऊपर मैं कभी गाना चलाता हूँ, कभी मैं मूवीज़ देखता हूँ यूट्यूब पे, या फिर और कुछ काम करता हूँ। ओके, अभी तक मैंने गेमिंग वगैरह इसमें ट्राई नहीं किया, कोई गेमिंग tv है भी ये नहीं। ओके, गेमिंग टीवीज और भी अच्छे अच्छे आते हैं सोनी का, तो उसके बारे में मैं नहीं बताऊंगा आपको इस वीडियो पे। ओवरऑल परफॉर्मेंस के बारे में बात किया जाए, आज भी ये tv काफ़ी अच्छा काम करता है एंड I think ये नेक्स्ट थ्री इयर्स काफ़ी अच्छे कंडीशन पे रहेगा, यानी कि फाइव टू सिक्स इयर्स ये tv अच्छे तरीके से काम करेगा। जनरली बहुत खराब क्वालिटी का tv होता है तो दो तीन साल पे ये खराब हो जाता है। ओके, बट सैमसंग का है इसलिए सिक्स इयर्स तो एक्सपेक्टेशन रहता ही है। ओके, इससे भी ज़्यादा चल सकता है, I do not know that. Okay, but एक गलती की वजह से, वो मेरा ही फॉल्ट था, tv का पोर्ट्स वगैरह थोड़ा सा डैमेज हो गया। बहुत बिजली हो रहा था, बिजली बारिश हो रहा था and I was not at my home, एंड बिजली गिरने की वजह से मेरा सेटअप बॉक्स बिल्कुल ख़राब हो गया। ओके, सेटअप बॉक्स ख़राब हो गया एंड सेटअप बॉक्स कनेक्टेड था HDMI केबल के थ्रू एंड वो HDMI पोर्ट मेरा tv का ख़राब हो गया। यही एक चीज़ है जो कि मेरे मिस्टेक की वजह से हुआ है। बाकी मेरा सेटअप बॉक्स तो गया ही, मेरा tv ठीक ठाक है, ये मेरा मतलब हाँ मुझे बचा दिया भगवान ने। ओके, तो आप ये गलती कभी मत करना, आप जब घर पे बाहर जाते हो आप सेटअप बॉक्स को भी tv से डिस्कनेक्ट कर दो, क्योंकि मेरा सेटअप बॉक्स ख़राब हो गया, उसके बाद मैंने HDMI पोर्ट्स वगैरह की काम करना टोटली बंद कर दिया। ओके, एंड इसको रिपेयर करने में बहुत ही खर्चा आता है एंड कोई एक्सटेंडेड वारंटी प्लान्स भी मैंने नहीं लिया है अभी तक। ओके, तो लेने का ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि सैमसंग का tv उतना ज़्यादा ख़राब नहीं होता जनरली। ओके, मैंने जो 32 inch Wondertainment का मॉडल परचेज़ किया था वो तो अब आउट ऑफ स्टॉक है, क्योंकि वो एक बहुत ही अच्छा यूनिक मॉडल था, उसमें वॉइस सर्च था। बट जो नया मॉडल्स आ रहा है उसमें ना वॉइस सर्च नहीं है। अगर वॉइस सर्च नहीं होता तो सपोज़ आपके पास एक नोकिया का बहुत पुराना कीपैड फ़ोन है, उस फ़ोन पे जैसे आप टाइप करते थे आपको tv पे भी वैसे ही टाइप करना पड़ेगा। दिस इज़ वाई आप ऐसा एक tv परचेज़ कीजिए सैमसंग का या फिर कोई अच्छे ब्रांड का जिसमें वॉइस टाइपिंग हो at least. Okay, I do not know in future Wondertainment का, Samsung Wondertainment का कोई फ्यूचर मॉडल आएगा या नहीं जिसमें वॉइस सर्च एनेबल रहेगा। ओके, तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैं नॉर्मल जो Wondertainment मॉडल्स है उसका लिंक मैं डाल दूंगा, अगर आप परचेस करना चाहते हो तो परचेस आप कर सकते हो। एंड कोई डाउट नो डाउट, ओके, बहुत ही अच्छा tv है, क्वालिटी काफ़ी अच्छा होता है सैमसंग का। पैनल पे कोई प्रॉब्लम आपको नहीं देखने को मिलेगा। आप अगर आपका किस्मत खराब हुआ तो भाई मैं नहीं जानता। ओके, बट जनरली सैमसंग का tv मैं यूज़ कर रहा हूँ, सैमसंग का प्रोडक्ट्स बहुत सारा घर पे है मेरा, तो काफ़ी अच्छे होते हैं, आ, कोई प्रॉब्लम एज सच तो नहीं आया ओके अभी तक। ओके, आज के लिए ये वीडियो इधर ख़त्म करता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस तरह का वीडियोस पाने के लिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Good bye and see you next video.